नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे Top Trend के बारे में, social media का वो Top Trend जो उल्टा पड़ गया। वह ऐसे कि अभी-अभी आपको ज्ञात होगा कि भाजपा के नेता और प्रवक्ता Sambit Patra के ऊपर Congress हावी होना चाह रही थी। Sambit Patra का एक ट्वीट था, उस ट्वीट पे एफआईआर हो गई थी। चलो पहले तो मैं आपको बता देता हूं, असल में हुआ ये था कि मध्य प्रदेश Congress के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ने एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में उनका कहना था कि अभी मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार है, अगर Congress की सरकार होती तो सारी व्यवस्थाएं अच्छी होती, सैनिटाइजेशन अच्छा होता, सब कुछ अच्छा होता, कोरोना भी जो है काबू पा लिया जाता वगैरह वगैरह की बातें थीं और फालतू की बातें थीं, जिस पर लोगों को हंसी आई। लेकिन Sambit Patra ने उसे रीट्वीट करते हुए उस पर जवाब दिया। जवाब में उन्होंने एक पोस्टर, एक बैनर भी डाला और उन्होंने क्या लिखा वो आप सुनिए। Sambit Patra जी ने लिखा था कि यदि कोरोना संकट काल में Congress की सरकार होती तो 5000 करोड़ का मास्क घोटाला, 7000 करोड़ का टेस्ट किट घोटाला, 20,000 करोड़ का जवाहर सैनिटाइजर घोटाला और 26,000 करोड़ का राजीव गांधी वायरस रिसर्च घोटाला होता। अब Sambit Patra के इस ट्वीट के बाद जो है जलनी तो लाजमी थी। यहाँ पर उन्होंने जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी, जो कि भारत के पूर्व सम्मानीय प्रधानमंत्री रहे हैं, उनकी फोटो भी डाली थी। उस फोटो में आप देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, यह फोटो है। अब ऐसा तो है नहीं कि इनकी इस फोटो के साथ छेड़छाड़ की गई हो। माननीय सम्माननीय पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के मुंह पे सिगार ठूस दी गई हो एडिटिंग करके, ऐसा तो है नहीं। ये जो है रियल फोटो है। हालांकि माननीय सम्माननीय जो है जवाहरलाल नेहरू जी को सिगार और मदिरा का बड़ा शौक रहा था, ऐसा हमने सुन रखा है। चलो कोई बात नहीं, शौक तो शौक होता है, शौक बड़ी चीज है, पान बहार, खैर छोड़िए। यहाँ पर अब बारी आती है Sambit Patra जी पर एफआईआर की। तो कांग्रेसी नेताओं और कार्यकर्ताओं की जल भुन गई, मिर्ची लग गई और उन्होंने क्या किया, दिल्ली के यूथ Congress के जो नेता हैं उन्होंने बीबीजी करके उन्होंने एफआईआर कर दी पुलिस थाने में। उनको लगा कि ये बहुत ज़्यादा बड़ा क्राइम है, इसके लिए Sambit Patra जी जेल में ठूस दिए जाएंगे, तो ऐसा तो होने वाला नहीं है। भाई साहब मुझे नहीं लगता है और बहुत सारे मेरे मित्रों को और टीम को भी नहीं लगता है कि यह कोई अपराध है। यह तो जो है संभावनाओं पर आधारित है। जैसा कि Congress मध्य प्रदेश के ट्विटर हैंडल ने संभावना जताई थी कि अगर उनकी गवर्नमेंट होती तो वो बहुत अच्छा काम करते, कोरोना का नामो निशान मिटा देते वगैरह वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर भी संभावना जाहिर की Sambit Patra जी ने कि अगर Congress की सरकार होती तो फलना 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 घोटाले किए होते। क्या Congress ने टू जी घोटाले से लेके कोलगेट घोटाले से लेके हेराल्ड, नेशनल हेराल्ड घोटाला नहीं किया? क्या राहुल गांधी जी और माननीय Congress की माताजी अर्थात सोनिया गांधी जी बेल पे जमानत पे बाहर नहीं चल रहे हैं हेराल्ड घोटाले पे? खैर छोड़िए, अब बारी आती है आज के असली मुद्दे की। तो यहाँ पर कांग्रेसियों ने क्या किया, कांग्रेसियों ने Sambit Patra जी के अगेंस्ट एक जो है ट्विटर ट्रेंड चलाने की सोची। वह ट्विटर ट्रेंड था Arrest Sambit Patra. अब Arrest Sambit Patra का जो ट्विटर ट्रेंड था और जो उसका असल में trend alert था, जो कि ऊपर से आता है, Congress आला कमान से आता है निचले लोगों को कि ये ट्रेंड चलाना है, तो वो जो trend alert था उसका snapshot जो है वो लीक हो गया। Congress में बैठे किसी विभीषण ने वह snapshot Leak कर दिया और Sambit Patra जी ने उस snapshot को पोस्ट भी किया। पोस्ट करते हुए उन्होंने लिखा कि फालतू में चार बजे टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, आप लोग जो है Congress Report Leaked में ट्वीट करें और Congress Report Leaked में ट्वीट करते हुए इस सिलसिले को आगे बढ़ाएं। अब हुआ ये कि कांग्रेसी चार बजे से सोच रहे थे Top Trend चलाने की Arrest Sambit Patra, जो कि टॉप पे गया भी, लेकिन उसके बाद टॉप पे चला गया Congress report leaked. Congress report leaked यह Top Trend रहा। उसके बाद नंबर आया Congress वालों के जो है ट्रेंड का, और यहाँ पे Congress के आला कमान ने जो ट्रेंड बनाया था, जो निचले लोगों को जाता है, वो किसी विभीषण ने लीक कर दिया। सबसे पहले तो Congress के मित्रों को उस विभीषण को ढूंढने की आवश्यकता है, अन्यथा लंका जल जाएगी। लंका गिर तो चुकी है, लंका जो है वो गिर के और जनता की नजरों में भी गिर चुकी है, लेकिन बस लंका लगने की बाकी है। तो लंका लगाने के लिए और लगने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि Congress को अगर बचना है तो वो अपने उस विभीषण को ढूंढे और विभीषण को ढूंढ के साक्षात श्री राम जी के पास भेज दे, या फिर जहां उन्हें भेजना हो वो तो भेज ही देंगे। अब यहां पर बारी ये आती है कि Congress की ये जो लंका लगी है, ये लंका लगने में जनता ने बहुत ही ज्यादा साथ दिया, समर्थन दिया। और अब आपको ये जान के बहुत ही खुशी होने वाली है कि जनता का समर्थन पाकर जो है Sambit Patra जी फूले नहीं समा रहे हैं और उन्होंने जो है दनादन ट्वीट भी किए हैं। और यहां पर कांग्रेसी खेमे में आग लग गई है, कांग्रेसी खेमे में लाल वाली मिर्ची जो है जो है भुनभुना गई है। उसका कारण यह है कि Congress का जो ये ट्वीट था, ये ट्रेंड था, ये उल्टा पड़ गया। जहां कांग्रेसी सोच रहे थे, Congress IT cell, Congress social media team सोच रही थी कि वो Sambit Patra जी को ट्रोल कर देगी, वो खुद ही ट्रोल हो गई। और ट्रोल होने के बाद उनका ना जवाब आया और प्रश्न जो था वो हो गया कि टेस पीटीस। लेकिन यहाँ पे मध्य प्रदेश Congress के पीसी शर्मा जो पूर्व मंत्री हैं, भोपाल में रहते हैं, उन्होंने कार्रवाई करने और कार्रवाई करवाने की बात कही है। तो देखते हैं पीसी शर्मा जी भोपाल में रहकर क्या कार्रवाई करवाते हैं Sambit Patra जी पर। अगर कोई कार्रवाई होगी भी तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। वीडियो तो सच्चाई पे बनता है, Top Trend पे, ट्रेंडिंग टॉपिक पे बनता है और बिल्कुल भी बायस्ड नहीं होता है, अनबायस्ड बनता है। जैसा कि आज Congress की लंका लगी और उनका ट्वीट और ट्रेंड उल्टा चला गया, मैंने उसकी जानकारी आपको एकदम अनबायस्ड होके दी है। इसके लिए आपको करना ये होगा कि इस वीडियो को शेयर करना होगा, इस वीडियो को सर्कुलेट करना होगा, स्प्रेड करना होगा और अगर आप नए हैं तो आपको इस चैनल Nitin Uploader को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को बजा देना होगा ताकि आने वाले वीडियोस और ट्रेंडिंग टॉपिक्स की पूरी जानकारी और लेखा जोखा आप तक अनबायस्ड रूप से पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।